Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Rajasthan के स्पेशल shahi govind gatte ki sabji, Rajasthan की स्वाद, Rajasthan का महक मैं आपके साथ शेयर करने के लिए लाई हूँ। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है, gatte ki sabji बनाना, और इसको स्टफ़ करके बनाया हमने, इसलिए इसको गोविंद गट्टे बोला जाता है, गोविंद गट्टे के नाम से। तो शाही गोविंद गट्टे कैसे बनाने हैं, इसके लिए मैंने लिया है besan थ्री फोर्थ कप। ये मैं दो पर्सनस की सर्विंग के हिसाब से बना रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़े से अजवाइन और गरम मसाला इसमें डाल रही हूँ, और कसूरी मेथी जो सूखी मेथी होती है उसको क्रश करके इसमें डालना है। बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर देता है ये गट्टों को, तो ये ज़रूर आप यूज़ करें कसूरी मेथी। अब डाल रही हूँ सॉल्ट यानी नमक, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालिए, कम ज़्यादा। तीन चम्मच मैं इसमें तेल डाल रही हूँ और अब कर लेना है इसको मिक्स। ये हमारा फर्स्ट स्टेप है जो कि हम बना रहे हैं गट्टों का डो, कि गट्टों को बनाने के लिए जो डो बनाया जाता है वो कैसे बनाना है, बस वही मैं आपको दिखा रही हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दही, जो कि हमें इसको जो besan का ड्राई मिक्स है उसको डो फॉर्म में लिया आएगा दही डालने से। तो बस ये हमारा डो प्रिपेयर हो गया। हमें डो ना तो सॉफ्ट बनाना ना हार्ड, बिल्कुल चपाती का डो वैसा, और 10 मिनट के लिए इसको साइड में रख देते हैं। सेकेंड स्टेप में हम जो गट्टे में स्टफिंग है उसकी तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए लिया मैंने पनीर, चॉप्ड किशमिश, काजू और काली मिर्ची। आप पनीर की जगह मावा भी यूज़ कर सकते हो, जो भी अवेलेबल हो वो इजीली यूज़ कर लीजिए। और इनको सबको मिक्स कर दीजिए और ये हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। डो भी प्रिपेयर हो गया है, स्टफिंग भी तैयार है, तो क्यों ना गट्टे के बॉल्स बना लिए जाएं। तो बस इस तरह से हाथ में आपको वन टेबल स्पून साइज़ का डो लेना है, उसको इस तरह से रोल करते जाना है जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ आपके हैंड की हेल्प से। और फिर इसमें स्टफिंग प्रिपेयर करी हुई डाल देनी है और रोल बॉल को बंद कर देना है और पूरा अच्छे से रोल कर देंगे दोनों हाथों की हेल्प से। इसमें क्रैक नहीं होना चाहिए इस बॉल में। और इस तरह से सारी बॉल प्रिपेयर कर लेते हैं। तकरीबन सिक्स टू सेवन बॉल्स बन जाएगी। हमारे सिक्स टू सेवन गट्टे बन गए हैं स्टफ़ वाले। अब हमको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में हम इनको कर लेते हैं बॉईल। एक बर्तन में पानी लेके एकदम बॉईल हो जाए तब हम इन गट्टों को उनको उसमें प्लेस कर देंगे। और साथ में हम बना लेते हैं ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं, ग्रेवी बना लेते हैं। तो ग्रेवी के लिए मैंने लिए मेलन शीट्स, दही और ये बड़ी वाली इलायची आती है वो लिए मैंने, उसके शीट्स अलग कर रही हूँ मैं, उनको ग्राइंडर में डाल देती हूँ। मैं अभी दही मैंने वन कप लिया, बट अभी ग्राइंड करने के लिए वन फोर्थ कप ही मैं इसमें यूज़ करूँगी। और इसके साथ मैं मेलन शीट्स डाल रही हूँ। आप चाहें तो कैश्यू या बादाम कुछ भी ले सकते हो, काजू बादाम, उसका पेस्ट बना सकते हो। और अब इसको मैं पेस्ट बना दिया है मैंने, ये मेलन पेस्ट हमारा रेडी हो गया ग्रेवी के लिए। तो नेक्स्ट हम क्या कर रहे हैं, जो थ्री फोर्थ कप रिमेनिंग जो दही था उसको मैं अच्छे से बीट कर लेती हूँ ताकि कोई लम्स ना रहे उसके अंदर।
ये देखिए हमारा दही भी रेडी है। ये जो ग्रेवी है, करी है, वो दही के साथ बनती है। इसमें सिर्फ दही का ही यूज़ करें, बहुत ही अच्छा टेस्ट और परफेक्ट जो Rajasthan की gatte ki sabji है ना वो मिलेगी आपको। अब मैं घी का यूज़ कर रही हूँ तड़का लगाने के लिए, और यही आपको करना है, ऑयल यूज़ नहीं करेंगे, नहीं तो आप कहेंगे कि वो टेस्ट नहीं आया। तो बस इसमें करी लीव्स, हल्दी, लौंग, काली मिर्च का तड़का लगा दिया मैंने। अब उसमें जो मेलन पेस्ट हमने प्रिपेयर किया था वो मैं इसमें डाल रही हूँ। घी के फ्लेवर के साथ सारी सब्जियाँ ना बहुत ही रिच लगती है। Rajasthan की सब्जियाँ में तो घी का फ्लेवर होना ज़रूरी है। अब इसको अच्छे से कुक करना है तकरीबन आठ से दस मिनट के लिए, जब तक कि हमारा जो घी है वो इसमें बाहर ना आ जाए, वापस से रिलीज़ ना हो जाए। मैंने दो चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाला है जो हम रेगुलर सब्जियों में यूज़ करते हैं वो। उसके साथ ही मैं इसमें कर रही हूँ ऐड वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा यूज़ कर लीजिए। और इसको अच्छे से हिलाते रहेंगे, नहीं तो हमारा जो मेलन पेस्ट है वो नीचे स्टिक हो जाएगा बॉटम में पैन के। तो इसको हिलाते रहना अभी। और ये देखिए घी साइड से छोड़ दिया है, पेस्ट ने रिलीज़ हो गया है। तब हम इसमें जो बचा हुआ दही है वो ऐड कर देते हैं और फिर से इसको कुक करते हैं। हमारे साइड में जो गट्टे हैं वो भी बॉईल होते जा रहे हैं, तो एक साथ दोनों काम चल रहे हैं। इधर ग्रेवी की प्रिपरेशन हो रही है और इधर गट्टे भी बॉईल हो रहे हैं, जो गोविंद गट्टे हैं वो। तो ये हमारी शाही ग्रेवी बनने वाली है। अभी हमको क्या करना है ना, इसको कुक करते रहना है अगेन आठ से दस मिनट के लिए। तो तकरीबन इस ग्रेवी को हम ट्वेंटी मिनट्स के लिए कुक करेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर वाली ग्रेवी बनके रेडी हो जाएगी। इसको मैं हिलाते जा रही हूँ और आप अब जब पाँच मिनट हो जाए हिलाते हिलाते इस तरह से बबल्स आ रहे हैं, तब आप इसको हिलाना बंद कर सकते हो। ये देखिए कितने अच्छे से बन के रेडी हो गई है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून शुगर। इसमें सॉल्ट मैं अभी ऐड नहीं कर रही हूँ, सॉल्ट हम सबसे लास्ट में डालेंगे, नहीं तो हमारा जो दही है वो फट जाएगा। और ये देखिए हमारे गट्टे भी बॉईल हो गए हैं, वो अपने प्लेस से मूव करने लग गए हैं, तो उनका गैस बंद करके अलग कर दिया है। और ग्रेवी में लास्ट इंग्रेडिएंट जो हमारा है वो मलाई है। मैं घर पे जो दही में आई हुई मलाई, दूध में आई हुई मलाई है वही यूज़ कर रही हूँ। आप फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हो और घर वाली मलाई है तो सबसे अच्छा है, जो शाही फ्लेवर देगी हमारी ग्रेवी को। बस इसको हिला लिया और ये इधर से गट्टे मैंने जो बॉईल हुए थे उनको मैं फ्राई कर रही हूँ अब। तो फ्राई करने के लिए मैंने ऑलरेडी ऑयल चढ़ा दिया था गैस पे पैन में, और अब इनको मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करना है, हाई फ्लेम नहीं लेनी है। ये देखिए कितने प्यारे से फ्राई हो गए हैं हमारे सारे गट्टे, बन के रेडी हैं और ग्रेवी भी बन के रेडी हो गई है।
तब इसमें मैं थोड़ा सा मिल्क ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये ग्रेवी की कंसिस्टेंसी मुझे थोड़ी थिक लगी है, गाढ़ी है इसलिए। और इस में अब मैं सारे गट्टे प्लेस कर देती हूँ। जब भी हम gatte ki sabji बनाते हैं ना, उसमें पानी का यूज़ नहीं करिए, दूध या दही का यूज़ करिए, बहुत अच्छा फ्लेवर देती है। अब मैंने इसमें गरम मसाला डाला और कसूरी मेथी, जो कि लास्ट इंग्रेडिएंट होते हैं हमारी हर सब्जी में फ्लेवर देने के लिए, वो डाल दिए। और दो मिनट के लिए इसको कवर करके मैं कुक कर लेती हूँ ताकि जो कसूरी मेथी गरम मसाले का फ्लेवर है हमारी ग्रेवी में अच्छे से आ जाए। और ये हमारी ग्रेवी बनके, करी बनके रेडी हो गई है, जो कि है शाही गोविंद गट्टे की करी। अब मैं इसको बॉल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। आप इसको गार्निश करने के लिए ग्रेटेड चीज़ या पनीर का यूज़ कर सकते हो, सम चॉप्ड केशु भी डाल सकते हो, धनिया भी डाल सकते हो और अपनी ग्रेवी यानी गट्टे सर्व करिए। Thank you friends.